नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube channel पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। आपसे एक अपील है, एक अनुरोध है, एक प्रार्थना है कि मेरे इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने में मदद कीजिए। ये संदेश, ये ये जो मैं करने की कोशिश कर रहा हूँ, ये ज़्यादा से ज़्यादा सनातनियों के पास पहुँच सके, उन उन तक हम मेरी बात पहुँच सके, इसमें आपकी मदद की ज़रूरत है। तो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में शेयर कीजिए इसको और कोशिश कीजिए कि सब्सक्राइबर की संख्या भी अगर आप बढ़ाने में मददगार हो सकें तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि इधर कुछ समय से सब्सक्राइबर्स की संख्या बढ़ने की जो रफ्तार है वो बहुत धीमी हो गई है। उम्मीद है आप इस पर ध्यान ज़रूर देंगे। एक गाना है हिंदी फिल्म का, नाना करते प्यार तुम्ही से कर बैठे, करना था इनकार मगर इकरार तुम्ही से कर बैठे। अब थोड़ा फिल्म को एक मिनट के लिए भूल जाइए और ये इसको राजनीति पर लागू करना है। राजनीति पर लागू करना है। ये गाना गा रहे हैं नीतीश कुमार, बिहार के मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री पद की कुर्सी के लिए। अभी तक कह रहे थे कि उनका कोई इरादा नहीं है, प्रधानमंत्री पद की रेस में नहीं है, लेकिन सबको मालूम था कि मन मन भावे मुड़ी हिलावे, यानी मन में तो है लेकिन ना कर रहे हैं। तो वो भी अब स्पष्ट हो गया, वो भी राज खुल गया। उनके पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने घोषणा की है कि नीतीश कुमार उत्तर प्रदेश के फूलपुर से चुनाव लोकसभा का लड़ सकते हैं। उन्होंने कहा कि इसके अलावा दो और चुनाव क्षेत्रों से उन, उनको जो है निमंत्रण है, एक है अंबेडकर नगर और दूसरा है मिर्ज़ापुर। याद रखिए ये तीनों चुनाव क्षेत्र, यहाँ कुर्मी मतदाताओं की संख्या अच्छी खासी है। तो नीतीश कुमार को भरोसा अपनी जाति के लोगों पर है, उसके अलावा किसी पर नहीं। बिहार से निकलेंगे, उत्तर प्रदेश आएंगे। क्यों आएंगे? क्योंकि उनको लगता है कि जो प्रधानमंत्री बनता है उस अगर उत्तर प्रदेश से हो तो उसकी संभावना बढ़ जाती है। बात ठीक है, लेकिन उत्तर प्रदेश में आपकी पार्टी का भी तो जनाधार होना चाहिए। वो उदाहरण फिर मैं कह रहा हूँ, उदाहरण देते हैं नरेंद्र मोदी का कि वो गुजरात से आए और बनारस से चुनाव लड़े प्रधानमंत्री बन गए। तो वो बनारस से चुनाव लड़े इसलिए प्रधानमंत्री नहीं बन गए, उनकी पार्टी का जनाधार था उत्तर प्रदेश में। उनकी पार्टी 2014 में इकहत्तर प्लस दो तिहत्तर सीटें अस्सी में से जी-, जीती थी, 73 आउट ऑफ 80, ये इतनी बड़ी सफलता मिली थी। नीतीश कुमार का क्या है उत्तर प्रदेश में? पहली बात तो अभी 2022 का विधानसभा चुनाव हुआ है, उन्होंने घोषणा की थी कि उनकी पार्टी की ओर से इक्यावन, फिफ्टी वन कैंडिडेट खड़े किए जाएंगे, लेकिन पूरे कैंडिडेट भी नहीं मिले, केवल 37 मिले और सबकी जमानत जब्त हो गई। ये जनाधार है जनता दल यूनाइटेड का। तो वो आ रहे हैं किसके भरोसे? अखिलेश यादव के भरोसे। तो अखिलेश यादव उनको लोकसभा चुनाव जिताएँगे और प्रधानमंत्री बना देंगे, इस उम्मीद से आ रहे हैं। अखिलेश यादव ऐसा क्यों करेंगे? एक बात। दूसरी बात, उनको भरोसा है कुर्मी वोटों पर। देखिए, उत्तर प्रदेश और बिहार में आप देखें तो कोई जाति का नेता जो है, एक जाति का नेता, उसका जो जनाधार है वो दूसरे प्रदेश के उसके ही जाति के लोग जो है उसको समर्थन नहीं करते। मुलायम सिंह यादव पूरी ज़िंदगी कोशिश करते रहे कि बिहार के यादव भी उनको नेता मान लें, कभी नहीं माना। इसी तरह से लालू प्रसाद यादव कोशिश करते रहे कि उत्तर प्रदेश के यादव उनको नेता मान लें, कभी नहीं माना। तो इस, इसलिए नीतीश कुमार को उत्तर प्रदेश के कुर्मी नेता मान लेंगे, कुर्मियों का नेता मान लेंगे, इसकी संभावना बहुत ही बहुत बहुत कम है। दूसरा उदाहरण भी है इस मामले में, जाटों, जाट समुदाय के मामले में देवीलाल ने बड़ी कोशिश की, बहुत ताकत लगाई कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश के जाट उनको नेता मान लें, नहीं माना। इसी तरह से चौधरी अजीत सिंह ने कोशिश की कि हरियाणा के जाटों के नेता बन जाए, नहीं बन पाए। एकमात्र अपवाद इसका चौधरी चरण सिंह है, जिनको पश्चिमी उत्तर प्रदेश, हरियाणा और राजस्थान तीनों प्रदेशों के जाट अपना नेता मानते थे। तो नीतीश कुमार की वो हैसियत उत्तर प्रदेश में कभी नहीं रही। जनता जब समता पार्टी थी, उसके बाद जनता दल यूनाइटेड हुआ, जब जॉर्ज फर्नांडिस थे, तब बीजेपी का समझौता होता था उनकी पार्टी से, दो सीटें बीजेपी छोड़ती थी। वही उतना ही वो जनाधार भी उसके बाद जॉर्ज के जाने के बाद ख़त्म हो गया। अब बीजेपी एक भी सीट नहीं देती है। उत्तर प्रदेश में चार साढ़े चार परसेंट कुर्मी मतदाता हैं, इसके बावजूद बीजेपी ने कभी नीतीश कुमार को गठबंधन में होते हुए भी चुनाव प्रचार में इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं समझी। लेकिन इन तीनों सीटों में से अब आप देखिए कि अभी तक तो कह रहे थे कि हम प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार नहीं हैं, अब लोकसभा की सीट खोज ली गई है। नीतीश कुमार 2010 से आज तक कभी विधानसभा का चुनाव नहीं लड़े, मुख्यमंत्री हैं, मुख्यमंत्री का उनका कार्यकाल है कब तक? 2025 तक। इसके बावजूद मुख्यमंत्री रहते हुए लोकसभा का चुनाव अगर लड़ने जा रहे हैं, हालाँकि इसकी औपचारिक घोषणा नहीं हुई है, ये बता दें आपको, लेकिन ऐसी चीज़ों की औपचारिक घोषणा इतनी जल्दी इतना पहले होती भी नहीं है। तो चूँकि और ललन सिंह मिर्ज़ापुर घूमकर आ चुके हैं, बीच में किसी कार्यक्रम में फूलपुर जा चुके हैं नीतीश कुमार, तो नीतीश कुमार हवा पानी भांपने का काम काफ़ी समय से कर रहे हैं। वो जो आरोप लगाते हैं बीजेपी पर कि वो उनकी पार्टी तोड़ना चाहती थी और उनको काम नहीं करने दिया जा रहा था, उनका अपमान हो रहा था, वो सब झूठ है सिरे से। फिर से प्रधानमंत्री बनने की लालसा जागी है, महत्वाकांक्षा जागी है। घर में नहीं दाने, अम्मा चली भुनाने, वही हाल है कि अपने प्रदेश में ये नहीं देख रहे कि हालत क्या हो रही है। नीतीश कुमार वो मुद्रा है, वो करेंसी है जिसका लगातार अवमूल्यन हो रहा है, लगातार उनका भाव घटता जा रहा है उनके अपने ही प्रदेश में, जहां वो सत्रह साल मुख्यमंत्री रहे, अभी भी हैं।
तो 2010 में उनकी पार्टी का स्ट्राइक रेट जो था, स्ट्राइक रेट मतलब जितनी सीटें लड़े उनमें से कितनी जीते उसका प्रतिशत। तो स्ट्राइक रेट जो है 2010 में था 82 परसेंट। 2015 में लालू प्रसाद यादव के साथ गए तो घटकर हो गया 71 परसेंट। इसमें इसमें कितनी सीट लड़े उसमें कि दो 2010 में ज़्यादा लड़े थे, 2015 में कम लड़े थे, इसलिए सीटों की संख्या की बात नहीं कर रहा हूँ, इसीलिए स्ट्राइक रेट की बात कर रहा हूँ कि जितनी लड़े उनमें से कितनी जीते उसका प्रतिशत। तो 2015 में हो गया 71 परसेंट और 2020 में वो घटकर हो गया 37 परसेंट करीब। तो इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि पिछले तीन चुनाव से लगातार उनकी लोकप्रियता घटती जा रही है, उनकी पार्टी का जनाधार घटता जा रहा है, उनके मुख्यमंत्री बनने की अगले चुनाव में कोई संभावना नज़र नहीं आ रही है। अगर है भी तो जोड़ तोड़ से कोई अगर कृपा करेगा तो ही बन सकते हैं। इसके बावजूद लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे, प्रधानमंत्री बनेंगे, बड़ी अच्छी बात है। मैंने पिछले वीडियो में कहा था कि इसी शर्त पर जो है लालू प्रसाद यादव ने समर्थन देने का फैसला किया है कि वो मुख्यमंत्री का पद छोड़ देंगे tejashwiyadav के लिए। लेकिन सवाल अब ये उठ रहा है कि क्या tejashwiyadav मुख्यमंत्री बनने के लिए उपलब्ध होंगे? सीबीआई ने आज दिल्ली की स्पेशल सीबीआई कोर्ट में अर्जी दी कि tejashwiyadav की जमानत रद्द कर दी जाए। tejashwiyadav और उनकी मां rabridevi दोनों आईआरसीटीसी के घोटाले में आरोपी हैं, उनके खिलाफ चार्जशीट फाइल हो चुकी है, दोनों जमानत पर हैं। अब उनकी जमानत रद्द करने के लिए सीबीआई गई है स्पेशल सीबीआई कोर्ट, और स्पेशल सीबीआई कोर्ट ने नोटिस जारी कर दिया है tejashwiyadav को कि क्यों ना आपकी जमानत रद्द कर दी जाए, आप अपना पक्ष रखिए। सीबीआई के और जो कई आरोप हैं उनमें से एक ये है कि इन्होंने जमानत की जो शर्त थी उसका उल्लंघन किया। अभी कुछ दिन पहले सीबीआई ने इस मामले से जुड़े और दूसरे घोटालों से जुड़े कई लोगों, जो लालू प्रसाद यादव के परिवार के करीबी लोगों के यहाँ छापा मारा था। उसके बाद नाराज़ होकर tejashwiyadav ने धमकी दी थी सीबीआई को कि हिम्मत है तो उनके खिलाफ कार्रवाई करें। उसके अलावा उनके सत्ता में आ, आ जाने के बाद से इस बात की आशंका बढ़ गई है कि गवाहों के लिए खतरा बढ़ गया है और गवाहों को तोड़ने की कोशिश की जा सकती है। इन सब को देखते हुए सीबीआई ने कहा कि उनकी ज़मानत रद्द की जाए और उनको जेल भेजा जाए। अब सीबीआई कोर्ट को तय करना है tejashwiyadav का जवाब मिलने के बाद। उनका जवाब मिलने के बाद सीबीआई कोर्ट तय करेगी कि ज़मानत बरकरार रहेगी या उनको जेल भेजा जाएगा। और चार्जशीट फाइल हो चुकी है, उसका कॉग्निजेंस जो है लिया जा चुका है और अब जो है अगली स्टेज जो है वो चार्जेस फ्रेम होने की है और उसके बाद सज़ा।
तो मामला कुल मिलाकर ये है कि बिहार में पिक्चर अभी बाकी है। जो ये नीतीश कुमार का पूरा संजाल है, वो कोशिश कर रहे हैं प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार बन जाएं। उनको शायद ये गलतफहमी है कि सब लोग इस इंतज़ार में बैठे हैं कि वो कब आएँ और घोषणा करें और लोग उनको प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार बना दें। सवाल ये है कि पहले अपने घर में तो अपनी स्थिति ठीक कर लें। tejashwiyadav अगर जेल चले जाते हैं तो गठबंधन का क्या होगा? तब गठबंधन में इक्वेशन क्या होगा? तब लालू प्रसाद यादव का परिवार किस तरह से रिएक्ट करेगा? तब आरजेडी के विधायक और जेडीयू के विधायक किस तरह से रिएक्ट करेंगे? ये सब सवाल है। तो याद कीजिए प्रशांत किशोर की एक बात, उन्होंने कहा था 2014 के लोकसभा चुनाव से पहले ये गठबंधन बना रहे या लोकसभा चुनाव तक ये गठबंधन इसी रूप में बना रहेगा, इसमें भारी शंका है और वो दिखाई देने लगा है। तो nitishkumar एक तरफ जो है तैयारी कर रहे हैं लोकसभा चुनाव लड़ने की, उत्तर प्रदेश जा रहे हैं और उत्तर प्रदेश में उनको उम्मीद है कि अखिलेश यादव उनकी पालकी ढोएंगे। अब अखिलेश यादव ढोएंगे नहीं ढोएंगे ये तो पता नहीं है, लेकिन अखिलेश यादव 80 सीटों वाले प्रदेश के नेता होकर ये एक ऐसे नेता को जो चुनाव अगर लड़ेगा भी अपने प्रदेश में तो 12-14 से ज़्यादा लोकसभा सीटों पर नहीं लड़ेगा, उसके लिए क्यों पालकी उठाएंगे, उसको क्यों जिताकर लोकसभा भेजेंगे कि वो उनकी ताकत से प्रधानमंत्री बन जाए। बनेगा नहीं बनेगा वो बात की बात है, लेकिन एक हाइपोथेटिकल बात कर रहे हैं कि अखिलेश यादव क्यों इसमें मददगार होंगे। ऐसा नहीं है कि अखिलेश यादव इसका विरोध करेंगे, लेकिन अखिलेश यादव कभी नहीं चाहेंगे कि nitishkumar उत्तर प्रदेश से चुनाव लड़ें तो जीतें। और nitishkumar और उनकी पार्टी का यहाँ कोई जनाधार है नहीं, अखिलेश यादव के अलावा उनके लिए कोई सहारा है नहीं। अखिलेश यादव की अपनी स्थिति खराब है कि वो 80 में से अभी जो 5 सीटें हैं उनको बचा पाएंगे कि नहीं। ऐसे में वो nitishkumar को कहाँ से जिता देंगे, किस आधार पर जिता देंगे। तो ये, ये जो कैलकुलेशन है ये सब हवा हवाई गणित है, इस, इसमें कोई जो है ज़मीनी बात नहीं है। तो बात कुल मिलाकर यह है कि nitishkumar ने जो दांव खेला है, जो वो उनको लगता है कि 2013-14 में जि-, 13 में जिसके लिए निकले थे और 14 में उनका दांव चला नहीं, वो उनका दांव जो है 2024 में चल सकता है। और उनको शायद मालूम नहीं है कि 2024 आते आते उनकी इतनी फजीहत होने वाली है कि वो लोकसभा चुनाव और प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार बनना तो दूर, मुख्यमंत्री के रूप में भी उनकी छवि क्या रह जाएगी। जिस तरह से कानून व्यवस्था की स्थिति रोज़ ख़राब हो रही है, जिस तरह से बेगूसराय के मुद्दे पर वो पत्रकारों का, मीडिया के सवालों का जवाब हंस हंस कर ऐसे दे रहे थे मानो बड़ी खुशी की कोई बात हो।
आजकल आजकल वो हर बात पर चाहे हंसने की हो या ना हो, हंसकर ही जवाब देते हैं। तो बेगूसराय की घटना किसी भी प्रदेश के लिए शर्मनाक घटना है। उस पर वहाँ का मुख्यमंत्री दो दिन बाद बोलता है और हंसते हुए बोलता है। तो इससे लोगों में नीतीश कुमार के प्रति वितृष्णा बढ़ती जा रही है। नीतीश कुमार की ये जो आज 43-45 सीटों की स्थिति है, ये भी न होती अगर बीजेपी ने अलायंस बनाकर न रखा होता। 2020 के चुनाव में भी बीजेपी का जो कार्यकर्ता है, जो समर्थक है, वो नीतीश कुमार से अलायंस नहीं चाहता था। इसके बावजूद बीजेपी ने अपनी कमज़ोरी के कारण ये अलायंस किया और नीतीश कुमार को लगता है कि वो बिहार के सबसे ताकतवर, सबसे कद्दावर, सबसे बड़े नेता हैं। लेकिन मैं फिर कह रहा हूँ, अपनी बात पहले कही हुई दोहरा रहा हूँ कि नीतीश कुमार वो करेंसी हैं जिसका लगातार डिवैल्यूएशन हो रहा है, पॉलिटिकल डिवैल्यूएशन हो रहा है। ऐसे पॉलिटिशियन हैं और उनके उनके लिए अपना प्रदेश बचा कर रखना भी मुश्किल होता जा रहा है और जैसे जैसे 2024 नज़दीक आएगा मुश्किल होता जाएगा। अभी तो ये सब चालें एक तरफा हैं, एक तरफ से हो रही, नीतीश कुमार और उनके खेमे की ओर से हो रही हैं। अभी बीजेपी ने तो शुरुआत की ही नहीं है। अभी बीजेपी न केवल बिहार में जवाब देगी बल्कि उत्तर प्रदेश में भी जवाब देगी। बीजेपी आज की तारीख में उत्तर प्रदेश में जितनी मजबूत है उससे पहले आज तक कभी नहीं रही है। ऐसी बीजेपी से नीतीश कुमार के लिए उत्तर प्रदेश में लड़ना लोहे के चने चबाने से भी ज़्यादा कठिन है। तो अगर उत्तर प्रदेश से लड़ेंगे तो आप मानकर चलिए कि उनको पूरा समय तो उत्तर प्रदेश में अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में लगाना पड़ेगा। फिर भी जीत जाएंगे, इसमें मुझे शंका है, क्योंकि इस बार न बसपा दस सीटें जीतने वाली है, न समाजवादी पार्टी पाँच सीटें जीतने वाली है। कांग्रेस पार्टी की रायबरेली की सीट बचेगी कि नहीं कहना मुश्किल है। ऐसे माहौल में, ऐसे ऐसे उत्तर प्रदेश के ऐसे राजनीतिक माहौल में नीतीश कुमार उत्तर प्रदेश से लोकसभा का चुनाव लड़ने जा रहे हैं। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो प्रशांत किशोर ने कहा था, फिर कह रहा हूँ कि उम्र का असर आ गया है, उनको सच्चाई दिख नहीं रही है, उनको जो ज़मीनी हकीकत है वो नज़र नहीं आ रहा है। लेकिन वही कहते हैं ना, विनाश काले विपरीत बुद्धि, तो नीतीश कुमार का हाल वही हो रहा है। आगे आगे देखते जाइए होता है क्या। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। आपसे अनुरोध है कि चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।